पब्लिक टीवी आपकी आवाद पुलिस ने कूमल लगा कर चोरी गटना को अंजाम दिया था जिसमें उन्होंने दुकान में रखे मुबाइल चार्जर के साथ अन्यमाल पर भी हाद साफ किया था पुलिस ने मामले की तफ्तीश के लिए अपनी टीमें गठित की और आज पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी पुलिस ने इस मामले में चार अभ्यूक्तों को गिरफतार कर लिया पुलिस के मताबिक अभियुक्तों के पास से पुलिस को 10 लाख रुपे के मोबाइल, चार्जर, डाटा केविल और एक DVR बरावद हुआ है पुलिस ने सभी अभियुक्तों का मेडिकल कराकर उन्हें जेल भीज़ दिया है पुलिस ने सभी अभियुक्तों के अभियुक्तों के गरिफतारी की गई है और इनके दोरा जो कुंबल लगाया गया था, जिस हथियार के इस्तमाल किया गया तो बरामद हुआ है साथ ही साथ चोरी किये गये 45 मोबाइल और उनके साथ की चार्जर में बैटरी बरामद हुआ है एवाम घटना में इनके दोरा जो सौप में डिवियार लगा हुआ था, उसे भी ये ले गये थे और डिवियार को इन्होंने एक नाले में फेक दिया गया था नाले से डिवियार भी बरामद हुआ है बिस्तित पूस्ताश की जा रही है करीब दुकान माली के द्वारा जो बताया गया है यह माल दस लाख रुपे का है इस समझ में जानकारी की गई है अभी तक इनके अपराधी कितिहास के बारे में कोई प्रतक्ष अभ्योग पंजिक्रित होना नहीं पाया गया है लेकिन आस पास के थानों से एवं उत्तराखंट से ही हम जानकारी कर रहे हैं यह 9 दिसंबर आठ बटे 9 की रात्री में एक खटना हुई था हाँ सारे ठाको दोरा के रहने बाले है यह इनसे पूस्ताश की जान दोरान इनके दोरा बताया कि कि अपने निजी खर्चे के लिए इनके दोरा इस तरह की चीज़ें की गई थी सार सौप सा कुछ कैस बताया था सौप मॉलिक दोरा बताया था कैस गायब होना कैस के बरामदी अभी नहीं उपाई पब्लिक टीवी आपकी आवाज